Hello Friends, Welcome to the Juraver Classes आज की क्लास में आपका बहुत स्वागत है क्योंकि आज की जो हमारी क्लास होने वाली है वो प्रेक्टिस सेट होगी यानि कि मिस्लेनियस कोस्टन को हम करने वाले हैं और अब जो हमारी क्लास कांटिन्यू की जाएंगे वो प्रेक्टिस सेट के ही तौर पे रखे जाएंगे ताकि एक बार हर टॉपिक से हमारे कोस्टन टच होते रहे और पता चलता रहे कि हमारी तयारी किस अस्तर की हो रही है तो चलिए क्लास को सुरू करते हैं हम और क्लास को सुरू करने से पहले जो आपका होमवक कोस्टन था उसको हम लोग जान लेते हैं question आपका लिखा गया था भारत भारती के रचनाकार है ये एक रचना है भारत भारती और इसके रचनाकार आपसे पूछे गये थे क्योंकि इसके पहले की दो वीडियो जो आपको मिले हैं वो लेखक और रचनाओं के बारे में थे उसी से related question था तो इसका सही answer होगा option C option सही था चलिए तो class सुरू करते हैं तो आज आपका पहला question आपकी screen पर है ये भी आपकी रचना से ही है मैं साथ साथ में कुछ MCQs रचनाओं के भी डालूंगे ताकि आपको वो topic भी छूता रहे कि आप एक बार revision होता रहे कुछ बच्चों ने पूछा था कि याद कैसे करते हैं तो देखिए कोई भी चीज आप रटके नहीं याद कर सकते हो और रही बात समझने की तो लेखक को आप समझने ही सकते हो तो भीया याद कैसे करे, तो याद करने का यही सबसे बहतर तरीका है कि आप उसको 2-3 बार पढ़ो, जो भी आप notes बनाते हो उसे आप revise करना सुरू कर दो, जैसे आप revise करना सुरू करोगे तो आपको धिरे धिरे ये feel होने लगेगा, कि बिना रटे ही आपको बहुत सारी चीजों को सीखना है, हमें रिवीजन करना है, अपने आप सारी चीज़े आपकी तयार हो जाएंगी, तो पहला कोशन हमारा है विज्ञान गीता के लेखक कौन है, ओप्शन A, सेनापती, ओप्शन B, चिंता मड़ी, ओप्शन C, केसो दास, और ओप्शन D है भिखारी दास, त इतने भी राइटर्स मैं आपको बता रही हूँ न, आप सारे राइटर को नोट करते रहो, क्योंकि धीरे धीरे आप देखेंगे एक अच्छी खासे नोट्स, जो आपके एक्जाम के पॉइंट अफ व्यू से बहुत जादा इंपोर्टन रहेंगे, वो आपको धीरे धीरे मिल जाएंगे, ठीक है, एकी बार हमें पढ़ करके सारे नोट्स ऐसे नहीं कि मैंने बना लिया और मैंने कुछ नहीं पढ़ना अभी रख दू, तो ऐसे नहीं करना हमें, आप नोट्स बनाते रहो, सीखते रहो, पढ़ते रहो, ताकि चीज़ें आपको याद रहें, इसका अंसर आप हमें बताएंगे कि कौन सा परियावाची होता है, मयूर का, तो देखें मोर को हम कहते हैं मयूर, ठीक है, मोर का परियावाची आप लिखना चाते हैं, तो लिख सकते हैं, मोर होता है, मयूर होता है, शिख ही, मोर का परियावाची है, इसके बाद हम इसको क नर्तक प्रिय भी बोलते हैं, नर्तक प्रिय भी कहते हैं, नील कंट हम इसे कहते हैं, क्यूंकि इसका कंट जो है वो नीला होता है, ठीक है, बताएंगे नील कंट में कौन सा समास है और ये किसके लिए प्रियोक किया जाता है, ठीक है, और इसे हम बोलते हैं, मेह प्रिय क्या क तो इस तरीके से दूसरे question का पहला option आपका सही हो जाएगा ठीक है एक most important परियावाची है सारंग सारंग भी more का परियावाची है नोट करेंगे क्योंकि सारंग अक्सर पूछा जाता है तो दूसरे question का पहला option सही हो जाएगा और जितने लोग देख रहे हैं वो लोग पहले वीडियो को लाइक करें और साथी साथ सेयर कर दो है या कुछ लोग और जुड़ जाए ताकि मज़ा आए थोड़ा पढ़ने में ठीक है group study का मज़ा तो आप लोग जानते ही होंगे तो थोड़े लोग जुड़ेंगे तो हमें भी अच्छा लगेगा चलिए तो दूसरे question क अगले question पर आ जाते हैं अगला question है सोका कुल में समास है देखिए आपसे भी यहाँ पे समास पूछा जा रहा है और लिखा गया है शोका कुल तो सोका कुल में हमें बताना है समास option A तत्पुरु समास option B करमधार है option C बहुब रही और option D है अव्यवाव समास देखिए शोक कुल को जब हम इसे दो भागों में बाटेंगे ठीक है दो भागों में बाटेंगे या समास का हम विग्रह करेंगे तो समास का जब हम विग्रह करते हैं तो हमें मिलता है सोक से व्याकुल सोक से व्याकुल सोक से व्याकुल ठीक है तो यहाँ पर देखिए बीच में हमें से स सब्द मिल रहा है और से आपको पता है कि ये कारक चिन्न होता है कारक चिन्न होता है और ये भी आपको साथ में पता है कि कारक चिन्न कहां चिपा होता है ततपुरुस समास के अंतरगत आता है तो ततपुरुस समास होगा सोका कुल में कौन सा समास होगा ततपुरुस समास का पहला वाला option आपका सही हो जाएगा बढ़ते हैं अगले question पे अगला question है उज्वल में प्रयुक्त संधी है option A गुड संधी, option V वेंजन संधी, option C विशर्ग संधी और option D दिर्ग संधी तो पहले चीज हमें आप ये बताओ, पहले चीज तो हमें आप ये बताओ, क्या मैंने ये उज्वल सही लिखा है, क्या मैंने ये उज्वल सही लिखा है, चलिए इसका आप हमें comment करके बताएंगे, मैंने जान भुच के इसमें कुछ चीज़े गलट डाली है, ताकि आप मुझे बताते रहो कि ये सही है या नहीं सही है, क्योंकि वर्तनी भी हमारे exam में आता है, देखे, ये उज्वल बिलकुल गलत लिखा गया है, क्योंकि आपको पता है उज्वल इस प्रकार से लिखा जाता है, ये आपकी सही वर्तनी होगी, ये आपकी सही वर्तनी होगी, लेकिन यहां हमसे पूछा जा रहा है संदी, तो हम संदी बता देते हैं, इसमें होगा vengeance और जब हम संदी को विक्षेद करेंगे, तो इसका विक्षेद होता है उत्धन ज्वल, त बदल जाता है ज में, क्योंकि दूसरा शब्द का पहला अक्षर ज है, ठीक है, तो उत्धन ज्वल होगा, उज्वल हो जाता है दोनों को मिला करके, और संदी कौन सी होगी, vengeance संदी साथी साथ आफ वरतनी पर भी ध्यान दीजेगा कि किस प्रकार से उज्वल लिखा जाता है, ठीक है, चलिये, अगले question पर आ जाते हैं, अगला question है, अंधा यूग के लेखक है, एक बार फिर से हमें लेखक का question मिला और है ये question अंधा यूग से ठीक है, बहुत अच्छी कह स सकते हैं कि बहुत अच्छी अच्छी चीजे बताई गई हैं, option A है, गिर्जा, कुमार, माथूर, option B, धरम, वीर, भारती, option C, मुक्ति, बूद, और option D है, इन में से कोई नहीं, आप किताबों को पढ़ने की आदर डालिए, ठीके, आप किताबे जब पढ़ते हैं तो किताबो से हमें बहुत कुछ सीख मिलते हैं, पहली चीज तो हमारी वरतनी सही होती है, ठीके, दूसरी चीज, हमें नए-नए सब्द सीखने को मिलते हैं, तीसरी चीज की हमारा जो बात करने का तरीका होता है, वो धिरे-धिरे हमारे सब्दों में, हमारे बातों में वो बदलाओ देते हैं अभी किसे से place के spelling पूछ लो तो भाईया उनसे गलतियां होनी सुरू हो गई हैं क्यूं क्यूंकि हमने उसमें वर्तनी को क्या कर दिया है अशुद्ध कर दिया है तो whatsapp facebook के दुनिया से थोड़ा सा आप समय निकालो और किताबे पढ़ना सुरू करो फिर आप देखो सही है इसका अंधायुक के लेखक कौन है धरमबीर भारती चलिए अगले question को देखते हैं अगला question है सदैव में प्रयूक्त संधी हमें बताना है सदैव में प्रयूक्त संधी बताना है पहली चीज आप ध्यान से सदैव शब्द को देख लो अगर मेरे lecture को आप आराम से सु संधी है विशर्ग संधी option D इन में से कोई नहीं तो भाया सदैव में कोई न कोई तो संधी है एकदम निस्चित है क्योंकि आप इतना याद करो कि किसी न किसी example में मुझसे ये सब्द जरूर आपने सुन रखा होगा तो option D नहीं होगा हमारा आपको तीन option में से बताना है ह हम सदैव शंद जब इसका हम विक्षेद करते हैं तो हमें मिलता है सदा धन एव क्या मिलेगा सदा धन एव मिलेगा और आ के बाद अगर ए आए तो किस में बदल जाता है ए में बदल जाता है जिस पे एक भी चोटी नहीं दिखेगी उसकी मातरा single आती है ठीक है और जिस प होगी लेकिन यहां पे हमसे बृद्ध यड नहीं पूछा गया है बलकि क्या पूछा गया है स्वर संधी ही पूछा गया है क्योंकि स्वरो स्वरो का क्या हो रहा है मेल हो रहा है स्वर स्वर आपस में मिल रहे हैं तो इस प्रकार से छटे question का सही answer क्या होगा option B बिलकुल correct answer हो जाएगा चलिए next move करते हैं अगला question है कवी जगनिक की रचना का नाम है आपको रचनाय दी गई है खुमान रासो मृगावती परमाल रासो और पदमावत ठीक है इसमें हमें बताना है कि कौन सी रचना जगनिक की है कौन सी रचना जगनिक की है देखे कुछ चीजे जो म हमें comment box में जवाब दोगे तो उसका मतलब ये नहीं कि आपको मैं ये उमीद नहीं करते कि आपको सब कुछ आता है और ना आप ये उमीद किया करो कि आपके सामने वाले को सब कुछ आता है क्योंकि कोई भी ऐसा नहीं है इस दुनिया में कि जिसको everything आता हो ठीक है कुछ करती है लेकिन फिर भी जब मैं बोलती हूँ कि आप बताओ means आप पढ़ो उसको ठीक है आप खोजो उसको जब आप किसी चीज को खोजते हो ना तो धीरे धीरे आपमें improvement होता है कि आप एक सब्द सीखोगे आप एक नए लेखक को सीखोगे नए रचना को सीखोगे और एक time के बाद आपके पास ऐसे बहुत सारी रचना है बहुत सारे लेकक होंगे कि जिनका नाम आपको याद होगा ठीक है तो चलिए इसका अंसर बताइए कभी जगनिक की रचना कौन सी है तो परमाल रासो जो है ये जगनिक की रचना है परमाल रासो किसकी रचना है जगनिक की रचना है, अब आपको ये तीन option बचे हुए, option A खुमान रासो, option B ब्रिगावती और option C है पदमावत, आपको comment box में हमें बताना है भीया कि इन तीनों के लेखक कौन है, इन तीनों के लेखक कौन है, चली अगले question पर आजाते हैं अगला question है बगहली बोली का संबंद किस उपभासा से है बगहली बोली का संबंद किस उपभासा से है तो पहली चीज़, हिंदी की कितनी उपभासाएं हैं, पांच उपभासाएं हैं, और इस पांच उपभासाओं की अठारे बोलियां हैं, कितनी बोलियां है अठारे बोलियां है यही कोस्चन हमसे पूछा गया है कि बगेली क्या है बगेली एक बोली है लेकिन ये किस उप भासा से है और पूर्वी हिंदी की बोली है और पूर्वी हिंदी की तीन बोलियां होती है एक तो अवधी होता है दूसरा बगेली होता है और एक और हम कह सकते हैं 36 गडी एक और होता है 36 गडी तो इस तरीके से जो बगेली है ये किस से संबंदित है ये पूर्वी हिंदी उप भासा से संबंदित है आटवे question का आपका correct जो answer होगा वो option B हो जाएगा चलिए अगले question को देख लेते हैं अगला question आपके screen पर है आम के आम गुठलियों के दाम लोकोक्ति का अर्थ बताना है आपको आम के आम गुठलियों के दाम ये लोकोक्ति है और इसका अर्थ बताना है option A दोहरा लाब, option B महंगाई बढ़ाना, option C काला बाजारी और option D है कमर तोड महंगाई तो देखे आप आम तो खाते हो लेकिन क्या उसके गुठली भी खाते हो नहीं गुठली खाने का मतलब होता है दोहरा लाब गुठली खाने का मतलब क्या होता है दोहरा लाब कि मतलब आप तो आम के लिए उसको खरीद के लायते लेकिन उसके जो वेस्ट हैं उसका भी हमने कोई न कोई यूज कर लिया यानि कि हमें क्या हो रहा है दोहरा लाब हो रहा है तो इस तरीके से नौवे कोस्चन का जो सही आंसर होगा option A सही हो जाएगा तो चलिए आज का last question जो आपका homework question होने वाला है आपको बताना है पदमावत रचनाकार का नाम और अगर आपने notice किया होगा तो मैंने आपको वैसे ही दे रखा है कि पदमावत रचनाकार कौन होंगे ठीके पदमावत की रचनाकार कौन होंगे तो इसका अंसर आप हमें comment box में करेंगे साती सात अब रोज class को continue करो क्योंकि अब हमारी जो classes होने वाली हैं वो मैंने बता दिया कि miscellaneous question के चलने वाले हैं और मैंने एक चीज सोच रखा है कि इसके बाद की जो हमारी class होगी कल की class में मैं एक बार आपको KVS का syllabus दिखाऊंगी KVS Hindi का syllabus दिखाऊंगी कि हिंदी में कौन कौन से हमें topic पढ़ने हैं क्योंकि बहुत सारे बच्चों को अभी थोड़ा confusion है कि क्या उसमें है क्या नहीं है और दूसरी चीज कि किसी दिन मतलब जब भी ऐसे हमारे series चलते रहेंगे तो बीच बीच में आपको KVS के भी paper कराए जाएंगे जो previous year में हुए हैं साथ में DSSB के भी DSSB के भी मैं question कराती रहूंगी ठीक है तो चलिए मिलेंगे next class में नए video के साथ तब तक के लिए thank you दोस्तों